Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, हम लोग बात कर रहे थे insights के बारे में, गूगल My Business के insights के बारे में। इस स्पेसिफिक वीडियो में हम लोग insights से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। यहाँ पर जो हमें रिपोर्ट्स दिख रही हैं उनको हम कवर करने वाले हैं। तो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं where customers view your business on Google, customer actions ये हमें क्या बताते हैं, और लास्ट वाली जो हमारी रिपोर्ट है Direction रिक्वेस्ट, ये हमें क्या इंफॉर्मेशन देती है। Let's begin. So guys, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं where customers view your business on Google. हमारा बिजनेस जो है या हमारी जो गूगल My Business की लिस्टिंग है वो गूगल के ऊपर दो जगहों पर दिखती है। एक तो वो यहाँ पर हमें सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में दिखती है इस तरीके से, राइट। ये यहाँ पर अगर कोई कैटेगरी या प्रोडक्ट या सर्विस सर्च कर रहा है तो यहाँ पर हमें जो थ्री पैक दिखता है वो दिखता है, यानी कि हमारी जो गूगल My Business की प्रेजेंस है वो सर्च पे होती है, और सेकंड वो लिस्टिंग जो है हमारी मैप्स के ऊपर भी दिखती है। तो बहुत सारे लोग जो हैं जो सर्च के ऊपर हमारे बिजनेस को देख रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो मैप्स के ऊपर हमारे बिजनेस को देख रहे हैं। तो बेसिकली हमें कहाँ पर कितने Views मिल रहे हैं वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देख सकते हैं, और कहाँ पर जो हमारी लिस्टिंग है वो बेटर परफॉर्म कर रही है। तो गाइज यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वन मंथ यहाँ पर सेलेक्टेड टोटल Views हुए लगभग पचासी सौ के आसपास हुए, एट थाउजेंड फोर हंड्रेड अगर थोड़ा सा प्रिसाइज करें तो एट थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें तो पचपन सौ के आसपास जो लिस्टिंग है वो सर्च के अराउंड हुई है, और मैप्स के ऊपर लगभग दो हज़ार आठ सौ के आसपास जो विजिबिलिटी जो है वो हमें मैप्स के ऊपर मिली है। अगर हम कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड या डे के हिसाब से देखना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। सिंपली हमें यहाँ पर होवर करना, हम देख सकते हैं एट सितंबर को हम किस तरीके से परफॉर्म कर रहे थे। यहाँ से हमें बहुत सारी insights ये भी मिल जाती है कि किन स्पेसिफिक डेज में, जैसे वीकेंड्स में या हॉलीडेज में हमारी सर्चेस किस तरीके से थी, हमारी लिस्टिंग की Views किस तरीके से आई, और हमारी जो लिस्टिंग्स है या गूगल My Business का जो प्रेजेंस है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहा था। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर मिल जाती है। इससे हमें एक सेट पैटर्न भी समझ में आता है कि अच्छा, अगर हम वीक की बात करें तो वीक में किन दिनों में हमारे पास जो Views हैं वो कम आ रहे हैं, किन दिनों में हमारे पास Views ज़्यादा आ रहे हैं, हॉलीडेज़ में हमारे पास Views ज़्यादा आते हैं या नहीं आते हैं। तो इस टाइप से हमारे पास एक पैटर्न बनता है जिससे हमें समझ में आ जाता है कि हमारी जो गूगल My Business की लिस्टिंग है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। तो ये जो where customers view your business और गूगल है, ये हमें इसी टाइप की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। आगे बात करते हैं कस्टमर एक्शन से। जब लोग आपकी लिस्टिंग तक पहुंच जाते हैं तो कोई ना कोई वो एक्शन लेंगे। यहाँ पर तीन मेजर कॉल टू एक्शंस होते हैं जो हमारे गूगल My Business की लिस्टिंग पे होते हैं। या तो वो आपकी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पर लिस्टिंग दिखाऊं तो आप देख सकते हो website, direction, save and call. यहाँ पर चार चीजें हमें दिखाई दे रही हैं, बट अगर हम कॉल टू एक्शन की बात करें तो मेजरली यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट कॉल टू एक्शन है। या तो वो डायरेक्शंस के ऊपर जाएंगे, यानी कि वो फिजिकली हमारी लोकेशन पे आना चाहते हैं तो इसके लिए वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं डायरेक्शंस का। It is again a very important thing for us, a very important call to action. तो या तो वो डायरेक्शंस के ऊपर एक्शंस लेंगे, या तो वो वेबसाइट विजिट करेंगे हमारी, या तो वो हमें कॉल करेंगे। तो यहाँ पर इन तीनों ही एक्शंस को ब्रेक डाउन किया गया है।
और जो टोटल एक्शंस हुए हैं वन मंथ में WsCube Tech की इस स्पेसिफिक लिस्टिंग के ऊपर, वो हमारे टोटल एक्शंस हुए हैं 441। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो विजिट्स ऑन द वेबसाइट अगर हम देखें तो 276 विजिट्स ऑन द वेबसाइट हुई है हमारी, ठीक है। और रिक्वेस्ट डायरेक्शन कम हुई है अगर कंपेरेटिवली देखा जाए, 21 केवल रिक्वेस्ट डायरेक्शन हुई है। एक बात मैं यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ, अगर एक यूजर बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है, ठीक है, तो भी वो जो है अलग अलग रिक्वेस्ट नहीं काउंट होती हैं, वो यूजर को एसोसिएट हो जाती हैं और वो सिंगल रिक्वेस्ट ही काउंट होती है। कितने लोगों ने यहाँ पर कॉल की हुई है वो भी हमें यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, लगभग 144 लोगों ने हमें कॉल की हुई है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें पता चल रही है यहाँ पर कि जो इंपॉर्टेंट कॉल टू एक्शंस है वो कितने हुए हैं कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड में, जो हम लोगों ने यहाँ पर वन मंथ सेलेक्ट किया है। सिमिलरली जैसे मैंने ऊपर बताया, यहाँ पर भी आप डे वाइज जाकर थोड़ी सी रिपोर्टिंग कर सकते हैं और देख सकते हैं किन दिनों में आपके पास जो विजिट वेबसाइट्स हैं वो ज़्यादा आ रही हैं, आपके पास जो कॉल्स हैं वो ज़्यादा आ रही हैं, या फुटफॉल्स के चांसेस ज़्यादा हैं, तो लोग जो है डायरेक्शंस की भी इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर कस्टमर सेक्शन से मिल जाती है। और उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, बहुत ही छोटी सी रिपोर्ट है ये डायरेक्शन रिक्वेस्ट की, बट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। देखो ये हम ज़रूर जानना चाहते हैं जब कभी भी हमारा कोई लोकल बिजनेस होता है तो आखिर किस एरिया से लोग जो है डायरेक्शन रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब किस एरिया से लोग जो है वो हमारे बिजनेस की तरफ आना चाहते हैं। तो ये हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाती है। सो, अगर हम इसको क्वार्टर देखें तो क्वार्टर के हिसाब से 67 लोगों ने जो है वो रिक्वेस्ट करी है डायरेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, इसके ऊपर क्लिक किया है, ठीक है। तो 67 लोग जो थे वो जोधपुर से ही थे, तो ये एक ठीक चीज़ है, मतलब हम जोधपुर बेस्ड हैं। अगर WsCube Tech की बात करें तो जोधपुर बेस्ड है, तो जोधपुर से ही सारी रिक्वेस्ट है, इट्स अ गुड थिंग. तो गाइज अगर मैं थोड़ा सा भी इसको जूम करूंगा, जैसे मैं इस टाइप से जूम कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर फिर आपको पिन कोड के हिसाब से ब्रेकडाउन दिख जाएगा कि किस लोकेशन से कितनी डायरेक्शन रिक्वेस्ट आई। इसके लिए आपको जूम करना पड़ेगा थोड़ा सा, अगर आप जूम नहीं करोगे तो नहीं दिखेगा। तो जितना आप इसको जूम करोगे उतनी लोकेशन आप प्रिसाइज हो सकते हो कि अच्छा इस स्पेसिफिक पिन कोड के अराउंड से हमारे पास 10 से कम डायरेक्शन रिक्वेस्ट आई हैं। तो बेसिकली ये आपको 10 के नीचे अगर डायरेक्शन रिक्वेस्ट है तो आप ये नहीं सोच सकते बिल्कुल एग्जैक्ट आपको बताएगा कि एक डायरेक्शन रिक्वेस्ट आई है, दो डायरेक्शन रिक्वेस्ट आई है। उसके लिए आपको अप्रॉक्सीमेटली ही बताता है कि 10 से नीचे जो है वो डायरेक्शन रिक्वेस्ट आई है। तो और प्रिसाइजली आपको पता चल जाता है कि एक्चुअली डायरेक्शन रिक्वेस्ट कहाँ से आ रही है, सही जगह से हमें जो है हमारे क्लाइंट या कस्टमर्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। अगर आप देखते हो कि कहीं कोई ऐसी लोकेशन है जहां पर हमें ज़्यादा डायरेक्शन रिक्वेस्ट आ रही है तो वहां पर हम कुछ स्ट्रैटेजी डिवाइस कर सकते हैं, जैसे उस लोकेशन के अराउंड रेडियस बना के हम Facebook Ads रन कर सकते हैं, उस लोकेशन के अराउंड हम गूगल एड्स रन कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस भी हमारे सामने आ जाते हैं।
बिकॉज जब हम insights की बात करते हैं, जब हम रिपोर्ट्स की बात करते हैं, तो रिपोर्ट से हम कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और उनके बेसिस पे फिर हम फर्दर डिसीजंस लेना चाहते हैं। तो यहाँ से जब आप देखते हो कि अच्छा इस स्पेसिफिक लोकेशन से हमारे पास 13 डायरेक्शंस रिक्वेस्ट आई हैं, विच मीन्स दैट कि यहाँ से लोग जो है वो हमारे टाइप के बिजनेसेस में या तो इंटरेस्ट हैं या तो हमारे बिजनेस में इंटरेस्ट रखते हैं। तो हम एक टेस्टिंग कर सकते हैं कि हम Facebook Ads इस स्पेसिफिक लोकेशन के अराउंड रेडियस बना के, रेडियस टारगेटिंग करके हम Facebook Ads रन कर सकते हैं और उस, उसके बाद हम देख सकते हैं कि क्या हमारे जो गूगल माई बिजनेस की लिस्टिंग है उसके Views में या उसके विजिट्स में, उसके इंप्रेशंस में किसी तरीके की हमें हाइक दिख रही या हमें कुछ कॉल्स वगैरह आ रही हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को करनी होती है। Insights का मतलब ये नहीं होता है केवल कि आप गूगल माई बिजनेस की Insights अगर आप देख रहे हैं तो बस वो सारी Insights से जो आप डेटा कलेक्ट करेंगे वो केवल और केवल गूगल माई बिजनेस के ऊपर इंप्लीमेंट होगी, ऐसा नहीं है। आप दूसरे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी यहाँ की जो Insights है उसको आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में बाकी की जो हमारे रिपोर्टिंग्स हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे।